Assalamualaikum frndz, welcome to my channel Mahwish Magic। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश होंगे। तो जी अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और don't forget to hit the bell icon. Title देखकर पहचान गए होंगे कि आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है आप लोगों के लिए। अगर आप लोग Umrah पे जाना चाहते हैं या Umrah पे जाने का इरादा है या अगर नहीं भी जा रहे हैं तो फिर भी आपके लिए वीडियो काम की है, क्योंकि अगर इंशाल्लाह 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 अल्लाह पाक आपको तौफीक दे और अल्लाह पाक आपको हिदायत दे और अल्लाह पाक आपको अपने घर बुलाए, तो इंशाल्लाह अगर फ्यूचर में आप कभी जाएं या फ्यूचर प्लान हो आपका जाने का, तो ये वीडियो आपके लिए वैसे भी इंफॉर्मेटिव हो जाएगी। तो वीडियो का स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो जी सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको Umrah लिस्ट दिखा दूँ। मैंने लिस्ट बनाई है इंपॉर्टेंट थिंग्स जेंट्स और लेडीज़। मैं आपको सब चीज़ें बताऊंगी इस वीडियो में, कंप्लीट गाइड करूंगी। बेसिक चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको मस्ट लेके जानी है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगी, और इसके अलावा वो ऑप्शनल चीज़ें जो आपको वहाँ जाके परचेज़ करनी पड़ती है और क्या कहते हैं अगर आप वो यहाँ से लेके जाएँ तो आपका टाइम सेव हो जाएगा और आपके पैसे भी बच जाएंगे। You know हमारी पाकिस्तानी करेंसी जो है वो बढ़ती नहीं है और डे बाय डे रियाल है और बाकी जो करेंसीज़ है वो ऊपर होती जाती है, एक्सीड करती जाती है। तो यही वजह है कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा। जितनी चीज़ें आपको हो सके तो कोशिश करें यहाँ से लेकर जाएं, वहाँ बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची ना करें क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है रियाल एज़ कंपेयर पाकिस्तानी रुपीस। तो कोशिश कीजिएगा कि आप सारी चीज़ें लेकर जाएं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो बता देती हूँ, उसके साथ साथ ही मैं अपने हस्बैंड की शॉपिंग भी बता देती हूँ, क्योंकि इसी में जेंट्स की शॉपिंग आ जाएगी और इसी में मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाएंगी। और इसके अलावा जो लेडीज़ की शॉपिंग है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और एंड तक लाजमी देखिएगा वीडियो को। तो मैं अभी स्टार्ट करती हूँ वीडियो और आपको मैं गाइड कर देती हूँ कि क्या-क्या चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको लेके जानी चाहिए और क्या-क्या चीज़ें जो हैं आपको वहाँ जाके परेशानी होगी और वो भी आप यहाँ से लेके जाएं। तो ये स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले ये इलेक्ट्रिक स्टोव है, ये कोई खाना वगैरह गर्म करने के लिए या तो फिर, अ, चाय बनाने के लिए या कोई भी चीज़ एक्स वाई जेड, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे जो है किचन वगैरह नहीं होता होटल में। Most important thing comfortable slippers. तो ये मेरे हस्बैंड की कंफर्टेबल स्लीपर है, ये लेकर आए हैं। दो स्लीपर्स लिए हैं, एक वो पहन के जाएंगे। और आप जॉगर्स वगैरह शूज़ में कंफर्टेबल रहते हैं तो आप अपने साथ शूज़ ले लें कंफर्टेबल। ड्रेसेस की तरफ आ जाते हैं तो मैंने उनके टोटल जो है छः ड्रेसेस रखे हैं, ठीक है। और इसके अलावा दो एहराम हैं और छः ड्रेसेस हैं और एक और ये दो एहराम है मेरे हस्बैंड के और ये एक जानमाज़ है, ये काउंटर है, ये तस्बीह है और ये सात दाने वाली तस्बीह है, ये सात दाने वाली तस्बीह है, तो ये आपके लिए काम आएगी वहाँ पे। और इसके अलावा ये जी दो Umrah बेल्ट है मेरे हस्बैंड की, एक तो वैसे एक ही लेकर जाएंगे लेकिन ये मैंने एहतियात के लिए रख ली है। अगर कि वहाँ पे जो नाई की जो दुकान होती है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है, तो अगर मर्ज़ी है, वैसे उन्होंने ट्रिमर रख लिया है, अगर ज़रूरत होगी उनको तो वो चले जाएंगे, अगर नहीं होगी तो मतलब एहतियात के लिए हमने ये ट्रिमर रख लिया है। इम्पॉर्टेंट और जी इम्पॉर्टेंट थिंग में एक ये आयरन आती है, ये आपने लाइट वेट लेनी है क्योंकि आपको पता है वेट का इशू होता है और वेट जो है आपने अपने पैकेज के अकॉर्डिंग ही रखना है। इसके बाद आ जाते हैं, ये मैंने पॉकेट टिश्यूज़ रखे हैं। ड्यूरिंग Umrah तो आप फेस पे कुछ टच नहीं कर सकते, इसके अलावा अगर आप कहीं बाहर जाते हैं तो ये बहुत अच्छा है कि ये पॉकेट टिश्यूज़ हैं, ये आपने जस्ट पॉकेट में रख लिया, वो रोल में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है तो ये पॉकेट टिश्यूज़ बहुत काम आएंगे आपके। और जी अब ये है, ये मेरे हस्बैंड का बैग है, मतलब कि जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं लाइक, और मोबाइल का चार्जर है और नोटपैड वगैरह है और इस तरह की जो भी चीज़ें हैं उनकी, वो जो है वो इस बैग में रख लेंगे। और इसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे बहुत ही काम की चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हेयर ब्रश जो है वो ऑप्शनल है, मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मेरे बाल इसके अलावा नहीं सुलझते, मैं मुझे इसकी आदत है तो इसलिए अपने लिए मैंने हेयर ब्रश रखा है, इनके लिए कॉम रखा है। और जी ये एक छोटी ऑयल की बॉटल है, मस्टर्ड ऑयल, मसाज वगैरह करने के लिए अगर पेन वगैरह हो कहीं पे तो ये ये हम दोनों के लिए ब्रशेस। और जी ये एक छोटा सा टूथपेस्ट लिया है और ये एक बॉडी लोशन है। बॉडी लोशन और ये वैसलीन जो है ये लाजमी रख लीजिएगा क्योंकि वेदर चेंज होता है तो वेदर चेंज होता है तो फिर इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो ये लाजमी रख लीजिएगा। और जी ये मेरे हस्बैंड लॉक लेकर आए हैं, विच इज़ इम्पॉर्टेंट थिंग, ये जो लगेज और सूट केस होता है उसको लॉक करने के लिए, तो आप लोग भी ये लाजमी रख लीजिएगा। इससे ये होगा कि जो आपका सामान है वो कहीं पे चोरी नहीं होगा। और जी ये तो आप लोगों को सबको पता है, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। नेल कटर, ठीक है।
ड्यूरिंग Umrah आपने कहीं के भी बाल गैर ज़रूरी नहीं काटने। अलावा आप जब मतलब आप जितने उम्रे के अरकान हैं वो अदा कर लें, उसके बाद जो है आप एहराम की पाबंदियों से निकल जाएँ, उसके बाद आप जो काम करना है वो कर सकते हैं। तो नेल कटर, सीज़र और जी ये एक सोप लिए है डेटॉल का, तो ये फ्रेगनेंस फ्री है, इस बहुत लाइट सी फ्रेगनेंस है। तो ड्यूरिंग Umrah आपने कोई भी गैर ज़रूरी बाल नहीं काटने, ड्यूरिंग Umrah आपने फेस को टच नहीं करना, ड्यूरिंग Umrah आपने कोई भी खुशबू वगैरह नहीं लगानी। उम्रे से पहले, उम्रे की नियत करने से पहले आप खुशबू लगा सकते हैं, बाद में लगा सकते हैं, लेकिन आपने जब एहराम की नियत कर ली है उसके बाद आपने कोई खुशबू वगैरह नहीं लगानी। ये सन ग्लासेस हैं, धूप बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पे, तो ये एहतियात के लिए ये ज़रूर रख लीजिएगा सन ग्लासेस। येलो टेप देख रहे हैं ना, तो ये बहुत काम का है, ये बॉटल वगैरह रैप करने में बहुत काम आता है। तो ये जो है ये ये येलो टेप आप ज़रूर रख लीजिएगा अपने साथ। ये मास्क का बॉक्स है, ये मैंने अपने लिए रखा है। और ये एक नोटपैड है और ये वाइटो है, परमानेंट मार्कर और जी पेन, ये विच इज़ इम्पॉर्टेंट थिंग। ये वेट मशीन आपने लाजमी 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 रखना है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है लोग अंदाजे से सामान भर लेते हैं अपने सूटकेस और लगेज वगैरह में, तो और होता ये है कि एयरपोर्ट पे सारा सामान उनका खोल दिया जाता है, क्योंकि उनको वेट का अंदाज़ा नहीं होता, तो वेट अगर ज़्यादा होता है तो फिर आपका जो सामान है वो एयरपोर्ट पे सबके सामने खोल देते हैं। तो इससे बेहतर ये है कि आप खुद एहतियात करें, आपका सामान कितना है कितना नहीं, आप खुद वेट कर लें। और जी ये है एक सर्फ एक्सेल कपड़े धोने के लिए जो है ये आप ज़रूर रख लीजिएगा लीजिएगा इसीलिए मैंने हाफ़ के जी का एक पैकेट रखा है। तो और जी ये आ जाते हैं, ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये तो बहुत ही काम की चीज़ है। जैसे मैंने जो जो चीज़ें मैंने आपको दिखाई हैं ये सारी चीज़ें काम की हैं। जब भी आप उम्रे पे हज पे जा रहे हों तो ये सारी चीज़ें अपने साथ लाजमी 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 लेकर जाइएगा। इसके अलावा भी अगर आपको जो चीज़ें इंपॉर्टेंट लगती हैं तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि अगर इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जाना हुआ और क्या कहते हैं फिर जो चीज़ें रह गई हैं तो नेक्स्ट टाइम कोशिश करूँगी कि मैं वो भी लेकर जाऊँ और जो मतलब मेरे व्यूअर्स हैं उनको भी पता चल जाए कि क्या क्या चीज़ें ज़रूरी और होती हैं। तो मैं तो फ़र्स्ट टाइम जा रही हूँ, मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है। फ़र्स्ट एड बॉक्स की तरफ, तो ये है कैल्सी, जो शानदार राइजिक बाम पे, और ये छोटी जो है ये बॉटल मेरे हस्बैंड ने ला के दी है। ये ऑयल है, ये इससे मसाज करने से बहुत आराम आ जाता है, मुझे तो बहुत ये इफ़ेक्टिव लगता है, तो इसलिए ये मैंने एक ये रख लिया है।
और क्या कहते हैं, इसके अलावा जो भी मेडिसिन है जो आप डेली रूटीन में आप अगर कोई मेडिसिन लेते हैं तो वो लाज़मी रख लीजिएगा। होता है कुछ लोगों के साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है तो वो कुछ मेडिसिन उनकी चलती रहती हैं तो वो लाज़मी रख लीजिएगा। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। पेन किलर कोशिश कीजिएगा, पेन किलर लाज़मी लाज़मी रख लें, क्योंकि ऐसा है कि पेन किलर बहुत ज़्यादा आपके वहाँ यूज़ होगा। असल में उसके रीज़न ये भी है कि हम चलते नहीं हैं बहुत ज़्यादा, फिर चलने की वजह से भी हम बीमार पड़ जाते हैं। दूसरा ये कि वेदर भी चेंज होता है तो कुछ भी हो सकता है, तो एहतियात के लिए आप क्या कहते हैं बैंडेज, पेन किलर और जो भी ऐसी मेडिसिन है जो आप यूज़ करते हैं वो लाज़मी रख लीजिएगा। और अब आ जाते हैं ये चार्जर की तरफ। तो आप अगर बहुत सारे लोग एक साथ जा रहे हैं तो आप कोशिश कीजिएगा एक्सटेंशन रख लें, कि होता ये है कि एक रूम में इतने ज़्यादा सॉकेट नहीं होते तो एक्सटेंशन की ज़रूरत होती है। लेकिन हम जो हैं दो हस्बैंड वाइफ हैं और हमारा एक रूम है तो वहाँ पे दो सॉकेट तो होते ही हैं। तो और हमारे माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे जो मोबाइल की बैटरी टाइमिंग है वो भी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए हमें नहीं लगता कि हमें कोई एक्सटेंशन की या पावर बैंक की कोई नीड होगी। अगर आपके मोबाइल की बैटरी टाइमिंग कम है तो आप पावर बैंक भी रख लें और एक्सटेंशन भी लाज़मी रख लें। हमें उसकी कोई ख़ास नीड नहीं है तो इसलिए वो नहीं रख रहे। और जी आ जाते हैं इम्पॉर्टेंट चीज़ों की तरफ, तो which is most important thing. तो ये मेरा, ये मेरे हस्बैंड का पासपोर्ट है और ये हमारे वैक्सीन कार्ड। तो अब ऐसा होता है कि वैक्सीन ज़रूरी है, वैक्सीन के साथ आपने बूस्टर भी लगवानी है, तो ये वैक्सीन कार्ड है और ये कुछ अहम हमारे डॉक्यूमेंट्स हैं, तो ये हमने रख लिए हैं एहतियात के लिए। और जी ये रैपिंग रोल है, ये भी आप एहतियात के लिए लाज़मी रख लीजिएगा। I hope कि मैंने आपको अच्छी तरह से गाइड किया हो और जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने इस वीडियो में आपको बताई हो। और इसके अलावा अब हम आ जाते हैं अपनी पैकिंग की तरफ। तो ये सारी चीज़ें मैं एक सूटकेस में रख लेती हूँ, अपने हस्बैंड के हाथ के हाथ पैकिंग करती जाती हूँ, तो आप लोग भी देख लें। और इसके अलावा एक चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ, वो भी रख लीजिएगा आप लोग। ये एक हैंड बैग है इस तरह से, तो ये एक रफ बैग ऐसी रखा है, इससे ये होगा कि आप जो अपने शूज़ वगैरह हैं वो इसमें डाल के रख लें। तो ये इस तरह का एक रफ बैग रख लीजिएगा लाज़मी। तो अभी तो ये हो गई, ये मेरे हस्बैंड की और इम्पोर्टेंट जो चीज़ें थी वो उसकी वो पैकिंग कंप्लीट हो गई है। ये मैं अब सूटकेस में रख लेती हूँ और उसके बाद मैं अपनी पैकिंग स्टार्ट करती हूँ। तो वो जो मेरी जो पैकिंग का पार्ट है वो लेडीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि लेडीज़ की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपने लिस्ट में भी देखा, ये देखें लिस्ट में क्या कहते हैं, अब मेरे हस्बैंड की लिस्ट में सिर्फ़ चार चीज़ें और ये मेरी लिस्ट में बहुत सारी चीज़ें हैं। तो यही होता है कि जो ख़वातीन होती हैं, लेडीज़, उनकी जो चीज़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट लेडीज़ की भी पैकिंग बताऊंगी कि क्या क्या चीज़ें औरतों के लिए ज़रूरी होती हैं, वो लाज़मी रख लें। कमेंट बॉक्स में लाज़मी बताना है आपने कि आपको मेरी वीडियो से कोई फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, या मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव है या नहीं है। जिस तरह का भी है, जो भी रिव्यू है, जो इम्पोर्टेंट सजेशन देना चाहें, रिव्यू देना चाहें, कुछ भी देना चाहें एक्स वाई जेड, तो कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा मुझे। ये जी मेरे हस्बैंड का एक एहराम और एक उन्होंने बांध के जाना है घर से, तो एक रख रही हूँ मैं। एक इंपॉर्टेंट सजेशन, आप इस तरह का एक बैग ले लें, ये ट्रांसपेरेंट है बैग, इससे जो है आपकी चीज़ें इजीली आपको दिख भी जाएंगी, मिल भी जाएंगी और ये बहुत अच्छा रहेगा, चीज़ें एक जगह पे सेव रहेंगी। तो अब सारी चीज़ें इस बैग के अंदर डाल देते हैं। लॉक निकाल के बाकी सारी चीज़ें इस बैग में मैंने डाल दी हैं। देखें इस तरह से आपको इजीली मिल जाएंगी सब चीज़ें और एक जगह पे रहेंगी। फर्स्ट एड बॉक्स जी, यहाँ पे इनकी जो चीज़ें हैं वो हो गई हैं कंप्लीट। एक एहराम मैंने निकाल लिया है, एक एहराम बेल्ट रख ली है, एक इनकी स्लीपर, एक जो ये वेयर करके जाएंगे और एक लेकर जाएंगे, तो ये मैंने एक रख दी है। इसके अलावा रैपिंग शीट रख ली है मैंने, पासपोर्ट रख ली है मैंने। ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपने हैंड बैग में ले जाएंगे। चार्जर वगैरह और वेट मशीन और लॉक, ये सारी चीज़ें मैंने बाहर रख ली हैं और जो चीज़ें सूटकेस के अंदर जाने वाली थी वो सब चीज़ें रख ली हैं। तो जी अब इसको कर देते हैं पैक। बैग के साथ ना ये एक लॉक आया था, ये बहुत अच्छा है।